हेलो बच्चों, welcome to sikshapur. मैं अविनाश कुमार। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे एक छोटा सा स्टोरी Murali's Mango Tree, मुरली का आम का पेड़। यह चैप्टर ncert के क्लास 1 के इंग्लिश रीड इंग्लिश में दिया गया है। यह चैप्टर और भी दूसरे पब्लिकेशन के बुक्स में दिया गया है। तो जो लोग अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं, तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं Murali's Mango Tree. छोटा सा स्टोरी है मुरली का, मुरली का आम का पेड़। लिसन मतलब सुने, रीड मतलब पढ़ें, एंड एंजॉय दिस स्टोरी, और इस स्टोरी को, इस कहानी को एंजॉय करें। वन डे, एक दिन, मुरली एट, मुरली ने खाया, ए मैंगो, एक आम खाया। ये ईट का सेकेंड पास्ट फॉर्म है, एट मतलब खाया। एक दिन मुरली एक आम खाया। ही थ्रू, वह फेंका। ये थ्रो का, थ्रो मतलब फेंकना होता है, यह पास्ट फॉर्म है थ्रो का, थ्रू। ही थ्रू, वह फेंका, द सीड, बीज को, बिहाइंड हिज हाउस, मतलब बिहाइंड मतलब पीछे, हिज हाउस मतलब अपने घर के पीछे फेंका। वह बीज को घर के पीछे फेंका। ही थ्रू, वह फेंका, द सीड, बीज को, बिहाइंड हिज हाउस मतलब अपने घर के पीछे। मेनी मंथ्स लेटर, बहुत महीने बाद, लेटर मतलब बाद, मेनी माने बहुत, बहुत महीने बाद, ही सा, वह देखा, सी का ये पास्ट फॉर्म है, सा, ही सा वह देखा, ए प्लांट, एक पौधा देखा। ही वाटर्ड मतलब वह पानी दिया, वाटर मतलब पानी देना। ही वाटर्ड वह पानी दिया, द प्लांट पौधे को पानी दिया, एवरी डे प्रत्येक दिन। द प्लांट ग्रू मतलब पौधा बड़ा हुआ, into a big mango tree, एक बड़े से मैंगो पेड़ में बड़ा हुआ, मतलब एक बड़ा सा मैंगो का पेड़ बन गया बड़ा होकर के। एवरी समर प्रत्येक गर्मी, मेनी मैंगोज प्रत्येक गर्मी में, प्रत्येक गर्मी के दिनों में, एवरी समर मतलब प्रत्येक गर्मी के दिनों में, मेनी मैंगोज बहुत सारे आम, ग्रो ऑन इट उस पर मतलब ग्रो होते थे, बढ़ते थे, यानी कि फलते थे। नाउ अब, मुरली चिल्ड्रेन मुरली के बच्चे, इस, इसका मतलब होता है के चाहे का। मुरली के बच्चे, मुरलीज चिल्ड्रेन, मुरली के बच्चे, ईट मतलब खाते हैं, द मैंगोज मतलब आम को खाते हैं। अब मुरली के बच्चे आमों को खाते हैं। इस तरह से ये क्लास वन में छोटा सा स्टोरी दिया हुआ था एनसीईआरटी में, यूनिट सिक्स में। इस तरह से समाप्त होता है। चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं एक्सरसाइज को। रीड मतलब पढ़ें, द सेंटेंसेज, सेंटेंसेज को पढ़ें, एंड टिक और टिक करें द राइट पिक्चर, सही पिक्चर पर। मुरली एट, मुरली ने खाया, क्या खाया? मैंगो खाया, तो इसमें आपको टिक लगाना है, इसमें नहीं। मैंगो खाया था तो मैंगो। वन डे यानी कि एक दिन, इसमें आपको टिक लगा देना है। ही थ्रू वह फेंका, क्या फेंका? तो सीड फेंका, यानी बीज को फेंका। कहाँ फेंका? बिहाइंड हिज हाउस, इसमें सीड में टिक लगाना है। मेनी मंथ्स लेटर, बहुत महीने बाद, ही सा वह देखा, क्या देखा? तो प्लांट देखा, तो यानी कि प्लांट में टिक लगाना है। ही वाटर्ड, वह पानी दिया, द किसको दिया पानी? तो प्लांट को दिया, तो द प्लांट होगा, प्लांट में इस तरह से टिक लगाना है। एवरी डे प्रत्येक दिन। Many grew on the tree मतलब पेड़ पर, ग्रीव मतलब फले बढ़े, क्या बहुत सारे बढ़े? तो मैंगोज बढ़े। मेनी मैंगोज, बहुत सारे मैंगो में आपको टिक लगाना है। ग्रो मतलब फले चाहे बढ़े। आगे चलते हैं हम लोग। ये देखिए ड्रा ए ट्री, एक ट्री बनाना है। शोइंग लीव्स, जो पत्तियां जिसमें मतलब शो करता हुआ, पत्तियां, पत्तियां शो करता हुआ पेड़ बनाना है। ब्रांचेज शो करता हुआ, फ्रूट्स फल शो करता हुआ, बर्ड्स पक्षियाँ, नेस्ट और घोंसले उस पर होना चाहिए उस पेड़ पर, एंड स्विंग और झूले भी होना चाहिए उस पेड़ पर। ऐसा झूले वाला, घोंसले वाला और बर्ड्स वाला, पक्षी वाला, ब्रांच, लीव्स, पत्तियां सहित आपको पेड़ बनाना है। आगे देखिए इसमें बनाना है बॉक्स में, इसमें लेट्स टॉक, अब चलो बातचीत करें। डिस्क्राइब द पिक्चर, पिक्चर को डिस्क्राइब करें, मतलब जो बनाए हैं उसमें हम लोग पेड़, पेड़ पर नेस्ट, स्विंग, झूले, उसको उसका नाम भी लिखना है, डिस्क्राइब करना है नेम के साथ। यूजिंग ऑल द वर्ड्स, सभी वर्ड्स का यूज करते हुए, गिवन एबव जो ऊपर दिया गया है, इसमें जो दिया गया था ये सब लीव्स, ब्रांचेज, फ्रूट्स, ये सब शो करना है, लिखना है। जहाँ पर बना हुआ है वहाँ पर उसको शो करना है, डिस्क्राइब करना है। डिस्क्राइब द पिक्चर, पिक्चर को डिस्क्राइब करें यूजिंग ऑल द वर्ड्स, सभी वर्ड्स का यूज करते हुए, गिवन एबव जो ऊपर दिया गया है। नेक्स्ट है शुड ट्री बी कट, क्या पेड़ को काटना चाहिए? शुड ट्रीज बी कट, क्या पेड़ों को काटना चाहिए? इसका आंसर होगा no, trees should not be cut.
नेक्स्ट है नेम सम ट्रीज, मतलब कुछ ट्री का नाम बताएं, विच यू हैव सीन, जो तुम देखे हो। तो आप नाम लिख दीजिएगा, mango tree, apple, apple tree अगर देखें हैं तो, या नीम ट्री, इस तरह से। इस तरह से आपका ये भी चैप्टर ख़त्म हुआ। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जो लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।